रघुवंश प्रथम सर्ग कथा सारांश। रघुवंश के प्रथम सर्ग की कथा राजा दिलीप से प्रारंभ होती है। वैवस्वत मनु के पवित्र वंश में राजा रघु का जन्म हुआ था। व्युढोरस्को वृषस्कन्धः शालप्रांशुर् महाभुजः आत्मकर्म क्षमं देहो क्षात्रो धर्म इवाश्रितः। राजा दिलीप पिता के समान प्रजा का पालन करते थे। राजा दिलीप यज्ञादिक माध्यमों से देवताओं को प्रसन्न करते थे और इंद्र उनके राज्य में वृष्टि करके उनको संपन्न करते थे। दोनों की परस्पर प्रीति थी। राजा दिलीप की मगधवंश में उत्पन्न हुई सुदक्षिणा नाम की मनोनुकूला पटरानी थी, किंतु लंबे समय से संतान न होने के कारण वे दोनों गुरु वशिष्ठ के आश्रम में जाते हैं। संध्यादि संपन्न करके वशिष्ठ ऋषि अपनी पत्नी अरुंधति के साथ आए हुए राजा दिलीप का अर्घ्यादि से सम्मान करते हैं और राज्य की कुशल मंगल पूछते हैं। राजा दिलीप राज्य की प्रसन्नता सुनाकर पितृ ऋण से मुक्ति का उपाय पूछते हैं। गुरु वशिष्ठ बताते हैं कि पूर्वकाल स्वर्ग से लौटते समय मार्ग में कामधेनु गाय थी, जिसका तुम्हें सत्कार करना चाहिए था, किंतु धर्मलोप के कारण तुमने वह सत्कार नहीं किया। अतः मन ही मन कामधेनु ने श्राप दिया कि जब तक तुम मेरी संतान की सेवा नहीं करोगे तब तक तुम्हारे वहां संतान नहीं होगा। अतः है तुम वन में रहकर अपनी पत्नी के साथ वन्य भोजन करके जब तक यह नंदिनी गाय प्रसन्न नहीं हो जाती तब तक उनकी सेवा करो।